भारत के road transport and highway minister Shri Nitin Gadkari ji ने रिसेंटली हुई CII के एक इवेंट में बताया कि कैसे India के अंदर इंपोर्ट होने वाले crude oil से हमारी जो economy है वो कैसे एक लोन यानी कर्ज के रूप में परिवर्तित होगी और कैसे इनको रोका जाएगा, और अगर हमने alternative fuels के ऊपर काम नहीं किया तो कुछ सालों के अंदर India के अंदर इंपोर्ट होने वाला crude oil वो लगभग 25 लाख करोड़ रुपए का होगा। एंड करंट टाइम में India अपने crude oil की जो ज़रूरतें हैं उनको पूरा करने के लिए 85% फ्यूल्स को इंपोर्ट कर रहा है और इससे एक साल में लगभग 8 लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाते हैं, जो अर्थव्यवस्था पर एक बहुत बड़ा बोझ बन चुका है। और इसी प्रॉब्लम को रिड्यूस करने के लिए India बहुत बड़े स्केल पर काम कर रहा है, जहां पर रिसेंटली इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक माने तो India ने लगभग 9,580 करोड़ रुपए सेव किए थे एक साल के अंदर एथेनॉल ब्लेंडिंग से इन फ्यूल्स। वहीं Nitin Gadkari जी ने बताया कि उन्होंने मैंडेटरी कर दिया है कि जितनी भी ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चर कंपनियां India में प्रेजेंट हैं वो सभी फ्लेक्स फ्यूल इंजन के ऊपर व्हीकल्स को डिज़ाइन करें और उनको मार्केट में जल्द से जल्द लॉन्च करें। और फ्लेक्स फ्यूल इंजन वाले व्हीकल्स ऐसे व्हीकल्स होंगे जिनको पेट्रोल diesel के साथ साथ हम alternative fuel से ही भी ऑपरेट कर पाएंगे। वहीं अगर इस industry में इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करें तो इंडियन ऑयल ने लगभग 2500 करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए हैं फॉर एथेनॉल प्रोडक्शन। इसी के साथ में देश की कंपनियां जो ज़्यादातर स्टील एंड माइनिंग का काम करती हैं उन्होंने भी हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने के ऊपर कई बड़े प्रोजेक्ट तैयार किए हैं, जहां पर शामिल हैं Tata, Reliance Industries, JSW, Vedanta, Coal India, Bharat Petroleum, Oil India और भी बहुत सारी इंडियन कंपनीज। इसी के साथ में अगर हम मिनिस्ट्री वाइज बात करें, जैसे कि रेलवेज़ ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि उनका जो फाइनेंशियल ईयर बजट आने वाला है 2022 और 23 का, वहाँ पर लगभग 2.5 लाख करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए जाएंगे फॉर the alternative fuels, जहाँ पर लगभग 5000 करोड़ रुपए प्रमोट होंगे हाइपरलूप और हाइड्रोजन फ्यूल बेस्ड ट्रेन्स के ऊपर, जो कि कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। जर्मनी जैसे कंट्रीज़ में इनको ऑपरेट किया जा रहा है तो India को अडॉप्ट करना इनमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसी के साथ में अपकमिंग बजट के अंदर भी बहुत सारी नई चीज़ें अनाउंस होने वाली हैं alternative fuels के ऊपर, क्योंकि crude oil के माध्यम से अगर हम 25 लाख करोड़ रुपए देंगे तो ये इंडियन economy से एक बहुत बड़ा हिस्सा डायरेक्टली कट हो जाएगा। सो इसको रोकने के लिए Nitin Gadkari जी के द्वारा ये एक बहुत बड़ा प्रयास है। तो आप लोगों का इस प्रोजेक्ट के बारे में क्या कहना है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।